हेलो एवरीवन, मैं हूँ रागिनी और आज की video में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ aloo ke parathe ki recipe, मसालेदार, वो भी बहुत ही अलग स्टाइल में। तो I hope guys आपको मेरी video पसंद आती हो तो प्लीज़ video को लाइक कर दिया करिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर दिया करिए, ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। साथ में बेल बटन ज़रूर प्रेस करिया करिए। तो यहाँ पे मैंने जो ये पराठा बनाया इसके साथ मैंने बनाई है शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी। और ये जो पराठा है बहुत ही सॉफ्ट बनता है, बहुत ही टेस्टी, एकदम मसालेदार बनता है। आप इसे चटनी के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ खा सकते हैं या आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिए। ये देखिए कितनी सॉफ्ट इसकी रोटी, चपाती या पराठा बनता है। आप इसे जो चाहे वो कह सकते हैं। तो इसे अपने घर पे ट्राई ज़रूर करें। तो चलिए मैं बताती हूँ कि इसे बनाने की रेसिपी क्या है, कैसे इसे बनाया जाता है। बहुत ही ईजी है, बहुत ही जल्द बन जाता है। तो सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे तीन उबले हुए आलू ले लिए हैं और एक बड़ी सी मैंने थाली ले ली है। अब हमें आलूओं को कद्दूकस करना है। आप यहाँ पे आलू, आलूओं को हाथ से मैश भी कर सकते हैं, पर इसे कद्दूकस करेंगे तो इसमें जो आलू की गुठलियाँ हैं वो नहीं आएँगी। तो जब हम पराठे बनाएँगे ना तो हमारे पराठे बेलने में हमें प्रॉब्लम नहीं होंगे। तो एक ग्रेटर से सारे आलूओं को ग्रेट कर लीजिए, कद्दूकस कर लीजिए अच्छे से। आप चाहे तो हाथों से भी अच्छे से मैश कर लीजिए, पर इसमें कोई गुठलियाँ ना हो। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। वन टेबल स्पून अजवाइन यूज़ करेंगे इसमें। अजवाइन का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो ज़रूर ऐड करिए। वन टेबल स्पून जीरा ऐड करेंगे इसमें। इसके साथ हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे चिली फ्लेक्स मैंने ऐड किया। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स हो, कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करिए, ना हो तो आप लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। कसूरी मेथी ऐड करेंगे। जब भी आलू का पराठा बनाए तो उसमें कसूरी मेथी ज़रूर ऐड ऐड करें। बहुत ही अच्छा, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और एकदम ढाबे वाली और एकदम होटल वाली हमारी पराठा बनती है। एक बारीक बारीक कटा प्याज ऐड करेंगे और एक बारीक कटा शिमला मिर्च। शिमला मिर्च ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ऐड करिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, साथ में गरम मसाला पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे, जितना आपको इसका फ्लेवर पसंद हो। इसके साथ स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड करेंगे क्योंकि अभी हम इसमें आटा ऐड करेंगे। और यहाँ पे इतने आलू के लिए दो कप आटा लिया है मैंने। आटे को अच्छे से आलू के साथ गूँथने की कोशिश करेंगे। अगर ये आलू के साथ गूँथ अच्छे से गूंथ जाते हैं तो हमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर इसे गूँथने में प्रॉब्लम आती है तो छींटा मारते हुए ऐसे इस तरह से थोड़ा सा पानी ऐड करिए। बिल्कुल आधे कप से भी कम पानी इसमें लगेगा। बिल्कुल ज़्यादा पानी ऐड मत करिए। जितना कम पानी ऐड करके आप आटा गूँथेंगे आपके पराठे उतने ही सॉफ्ट बनेंगे। आप इस तरह से आलू की पूरी भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आटा मैंने गूँथ लिया, थोड़ा सा तेल लगा के आटे को अच्छे से चिकना करेंगे ताकि आटा जो है देखिए थोड़ा हार्ड है ये आटा, बहुत ज़्यादा एकदम नरम नहीं है। और यहाँ पे इस तरह से इसका आटा लगा के हम रेडी कर लेंगे। जैसा रोटी के लिए आटा लगाते हैं वैसे ही है। अगर आप पूड़ी बनाना चाहें इससे तो इसे थोड़ा सा और हार्ड ही गूंथे।
तो यहाँ पे ये रेडी है। आटे को दो मिनट के लिए दो से पाँच मिनट के लिए साइड में रख दीजिए और इसके बाद में एक छोटी सी लोई ले लीजिए। लोई देखिए यहाँ पे मैंने बहुत ना छोटी ली है ना बहुत बड़ी ली है, मीडियम साइज़ की लोई ले ली है। और इसमें सूखा आटा लगा के हम इसका चपाती रोटी बेल लेंगे। जितना छोटा बड़ा आप चाहें बिल्कुल आपकी मर्ज़ी है। मैं जैसे रोटी नॉर्मल बनाती हूँ उस साइज़ का इसे बेल लूँगी अच्छी तरह से और उसके बाद इसे सेकने के प्रोसेस में चलेंगे। इसी तरह से सूखा आटा लगाते हुए हम सारे चपातियों को, सारे जो पराठे हमने आलू के बनाए हैं बेल के हम साइड में रख लेंगे या एक एक करके बेलते रहेंगे। मैं एक एक करके बेल के एक एक सेकना पसंद करती हूँ। तो चलिए यहाँ पे एक पराठा मैंने बेल लिया है, इसे सेकना बताती हूँ कैसे सेकना है। वैसे तो आप लोग को आता ही होगा, पर चलिए video बना रही हूँ तो बता ही देती हूँ। तो यहाँ पे एक मैंने तवा गरम करने रखा है, तवा अच्छी तरह से गर्म है, इसे बिना तेल बिना किसी घी के इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पे जब ये एक तरफ सीख जाए इसे पलट देंगे। यहाँ पे मैंने घी मेल्टेड करके रखा है तो मैं इस पर थोड़ा सा घी लगा देती हूँ ब्रश से। आप तेल भी ऐड कर सकते हैं, तेल से भी आप इस पराठे को बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। और यहाँ पे एक तरफ से तेल लगाने के बाद पलट देंगे और दूसरी तरफ भी तेल या घी जो भी आप चाहें वो लगा लेंगे। और इसी तरह से हम इस पराठे को, सारे पराठे को पका लेंगे। थोड़ा सा एक किसी बर्तन से इसे प्रेस करते रहेंगे ताकि ये कच्चा ना रह जाए, अच्छे से पक जाए। वैसे तो गैस का फ्लेम मीडियम हाई पे रखा है तो ये अच्छे से पक जाएगी, कच्चा बिल्कुल नहीं रहेगी। और इसे पलट देंगे, दूसरी तरफ से भी अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी दिख रही है ना, ये एकदम यम्मी लग रही है। और यहाँ पे ये पराठा बन के रेडी है। आप इस तरह से सारे पराठे बना लीजिए। मैंने यहाँ पे सारे पराठे बना लिए हैं और इसके साथ मैंने बनाई है शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी, क्योंकि मैंने इसे बनाया था डिनर में। आप जब भी चाहे बना लीजिए, चटनी के साथ या चाय के साथ खा के एंजॉय करिए। I hope आपको video पसंद आई होगी। चलिए अब मिलेंगे अपनी।